Welcome to next exam. आज है पच्चीस अगस्त दो हज़ार चौबीस और पच्चीस अगस्त दो हज़ार चौबीस से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दास व्यापार और उसके उन्मूलन की याद के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो तेईस अगस्त को दास व्यापार और उसके उन्मूलन की याद के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में पहले दास व्यापार होता था जो एक तरह की त्रासदी थी। इस दास व्यापार के ऐतिहासिक कारणों और परिणामों के बारे में सोचने का अवसर प्रदान करने के लिए हर साल तेईस अगस्त को ये दास व्यापार और उसके उन्मूलन की याद के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अगस्त में अभी तक जितने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। जैसे एक अगस्त को राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस और वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया। दो अगस्त को दादरा एवं नगर हवेली मुक्ति दिवस मनाया गया। तीन अगस्त को भारतीय अंगदान दिवस मनाया गया और यहीं पे याद कर लो कि तेरह अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया जाता है। चार अगस्त को अमेरिकी तटरक्षक दिवस मनाया गया। पाँच अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। छह अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस और राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया गया। नौ अगस्त को नागासाकी दिवस और विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया। दस अगस्त को विश्व शेर दिवस और विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया गया। बारह अगस्त को विश्व हाथी दिवस मनाया गया। तेरह अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। चौदह अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया गया। सोलह अगस्त को राष्ट्रीय स्वतंत्र श्रमिक दिवस मनाया गया। सत्रह अगस्त को इंडोनेशिया, गैबोन और अफगानिस्तान का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। उन्नीस अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस और विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। बीस अगस्त को विश्व मच्छर दिवस, भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस और सद्भावना दिवस मनाया गया। और तेईस अगस्त को पहली बार इस बार राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया गया। ये पहली बार मनाया गया है इसलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो ध्यान रखना अब से हर साल तेईस अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस भी मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सुभद्रा योजना शुरू की है? तो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर ने ये सुभद्रा योजना शुरू की। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसमें क्या होगा, इक्कीस से साठ वर्ष तक की महिलाओं को पचास हजार रुपये देने का वादा था और ये अब पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। इसमें क्या होगा, हर साल दस हजार रुपये दिए जाएंगे और ये दस हजार रुपये भी दो किस्तों में दिए जाएंगे और अगले पाँच साल तक दिए जाएंगे। तो ये हो गए पचास हजार रुपये। इसलिए इसका नाम रखा गया है सुभद्रा योजना। इसमें पचास हजार रुपये हर इक्कीस साल से साठ साल तक की महिला को दिए जाएंगे और उड़ीसा में दिए जाएंगे। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं मोहन चरण मांझी और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? रघुवर दास। अच्छा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उड़ीसा में उदयगिरी गुफाओं का दौरा किया। सुरमा पाड़ी उड़ीसा की विधानसभा की दूसरी महिला अध्यक्ष बनी। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने उड़ीसा के संबलपुर में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया। उड़ीसा सरकार ने स्वयं योजना लॉन्च की। उड़ीसा में गुप्तेश्वर वन को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया। भुवनेश्वर में बारामुंडा I S B T का नाम बी आर अंबेडकर के नाम पर रखा जाएगा। उड़ीसा की रेड एंड चटनी, जिसे स्थानीय भाषा में काई चटनी कहते हैं, इसे जी I tag मिला है। और उड़ीसा की मनीषा पाड़ी भारत की पहली वुमेन एट डी कैंप बनी है। अच्छा, उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है, सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने create in India challenge season one का शुभारंभ किया? तो ये केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने किया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने कृषि, चिकित्सा और सांस्कृतिक सहयोग के क्षेत्र में समझौतों पर हस्ताक्षर किए? तो अभी अपने देश भारत और यूक्रेन ने कृषि, चिकित्सा और सांस्कृतिक सहयोग के क्षेत्र में समझौतों पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब यूक्रेन, तो ये है मैप में यूक्रेन। आपको पता है अभी हमारे प्रधानमंत्री पहले पोलैंड गए थे, उसके बाद यूक्रेन गए और यूक्रेन में ये समझौते हुए हैं। और यूक्रेन की कैपिटल क्या है? कीव। यूक्रेन की करेंसी क्या है? यूक्रेनी हर्वेनिया। और यूक्रेन के प्रेसिडेंट कौन है? Volodymyr Zelensky. Next question है, हाल ही में किसने प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए आरंभ कार्यक्रम शुरू किया? तो प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पंजाब ने आरंभ कार्यक्रम शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसमें बाल्यावस्था में प्रारंभिक स्टेज पर एक्टिविटीज़ के माध्यम से बच्चों को शिक्षा दी जाएगी। अब पंजाब, तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? गुलाब चंद कटारिया। अच्छा, लोकसभा चुनाव के लिए शुभमन गिल को पंजाब का स्टेट आइकन बनाया गया था। सभी दुर्घटना हॉटस्पॉट को मैप करने वाला पहला राज्य पंजाब बना। पंजाब के मुख्यमंत्री ने डोर स्टेप सेवाओं के लिए योजना लॉन्च की। पंजाब के मुख्यमंत्री को सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया। पंजाब सरकार ने राज्य को नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया। पंजाब के नवापिंड सरदारवा गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खेलो इंडिया अस्मिता वुशु लीग कहाँ शुरू हुई है? तो ये उत्तर प्रदेश में शुरू हुई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कल मैंने आपको क्या बताया था? खेलो इंडिया अस्मिता योगासन लीग वो बिहार में शुरू हुई थी, और ये क्या है? खेलो इंडिया अस्मिता वुशु लीग ये उत्तर प्रदेश में शुरू हुई है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलाश और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय जलीय पशु गैंगेटिक डॉल्फिन को घोषित किया गया है और अभी रिसेंटली घोषित किया गया है। टाटा पावर ने उत्तर प्रदेश में घर घर सोलर पहल शुरू की। उत्तर प्रदेश सरकार नेपाल सीमा पर मित्र वन स्थापित करेगी। भारत में संपीड़ित बायोगैस उत्पादन में उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है। उत्तर प्रदेश में विश्व का पहला एशियाई किंग वल्चर प्रजनन केंद्र स्थापित किया जाएगा। उत्तर प्रदेश की ई रिक्शा चालक आरती को यू के के महिला सशक्तिकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मथुरा के प्रसिद्ध सांझी क्राफ्ट को जी I tag मिला। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में बायोप्लास्टिक पार्क स्थापित किया जाएगा और मथुरा के प्रसिद्ध सांझी क्राफ्ट को तो ये जी I tag मिला है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा लिखित पुस्तक Modi's governance triumph reshaping India's path to prosperity का विमोचन हुआ? तो ये पुस्तक लिखी है तरुण चुग ने। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है book Modi's governance triumph reshaping India's path to prosperity, इसे तरुण चुग ने लिखा है। अच्छा, बुक्स की बात है तो डॉक्टर आर बालासुब्रमण्यम के द्वारा लिखित पुस्तक power within the leadership legacy of Narendra Modi का विमोचन हुआ। दुब्बरी सुब्बाराव ने जस्ट अ मार्सनरी नाम से अपना संस्मरण लॉन्च किया। गोटाबाया राजपक्षे ने the conspiracy नामक पुस्तक का अनावरण किया।
आर अश्विन की आत्मकथा I have the streets Kutte cricket story launch हुई। आलिया भट्ट ने बच्चों की किताब the adventures of Ed a Mamma Ed finds a home का विमोचन किया। अल्पना किलावाला के द्वारा लिखित किताब a fly on the R B I wall नामक पुस्तक का विमोचन हुआ। और सलमान रुश्दी ने अपना संस्मरण नाइफ लॉन्च करने की घोषणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला दोबारा इस्तेमाल होने वाला हाइब्रिड रॉकेट रूमी फर्स्ट कहाँ से लॉन्च किया? तो ये तमिलनाडु से लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये भारत का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट है और इसको नाम दिया गया है रूमी फर्स्ट। और इसे अभी तमिलनाडु स्थित एक स्पेस जोन इंडिया ने मार्टिन ग्रुप के साथ मिलकर लॉन्च किया और ये तमिलनाडु के चेन्नई के थिरुबिंदई में लॉन्च हुआ। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। और आपको पता है भारत में लौंग का सबसे बड़ा उत्पादक है तमिलनाडु। बहुपक्षीय वायु अभ्यास तरंग शक्ति दो हज़ार चौबीस ये तमिलनाडु में हुआ। तमिलनाडु सरकार ने परिवारों के उत्थान के लिए रेंगल नालामा योजना शुरू की। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने एक राष्ट्र एक चुनाव और परिसीमन प्रक्रिया के खिलाफ प्रस्ताव पेश किया। आदिवासी महिला श्रीपति तमिलनाडु की सिविल जज बनी। हुंडई और आई I T Madras Tamil Nadu में हाइड्रोजन इनोवेशन वैली स्थापित करेंगे। और टाटा पावर ने तमिलनाडु में सत्तर हजार करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने महिलाओं के लिए अवनी बचत खाता शुरू किया है? तो ये बंधन बैंक ने शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। वैसे बंधन बैंक को स्पेशली महिलाओं के लिए डेडिकेटेड बैंक कहा जाता है। इसने महिलाओं के लिए एक स्पेशल अवनी बचत खाता शुरू किया है। इसमें बहुत सारी फैसिलिटी दी गई हैं, लेकिन इसमें मिनिमम पच्चीस हजार मेंटेन करना होगा बैलेंस, लेकिन इसके बाद बहुत सारी फैसिलिटी भी मिलेंगी। तो बंधन बैंक ने महिलाओं के लिए अवनी बचत खाता, ये स्पेशल बचत खाता शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत सहित पैंतीस देशों को वीजा मुक्त प्रवेश की अनुमति दी? तो ये श्रीलंका ने दी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, क्यों दी है? जब भी कोई देश किन्हीं देशों को वीजा मुक्त प्रवेश की अनुमति देता है तो उसका सीधा सीधा पर्पज होता है कि वहां से वो टूरिस्ट जाता है, कि वहां से ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट उसके पास आए, और जब टूरिस्ट आते हैं तो रेवेन्यू बढ़ता है। तो श्रीलंका ने भारत सहित पैंतीस देशों को वीजा मुक्त प्रवेश की अनुमति दी है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है, ये है कोलंबो, और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन।
अच्छा, वार्षिक कटारगामा इसाला उत्सव ये श्रीलंका में मनाया गया। सनत जयसूर्या श्रीलंका की क्रिकेट टीम के कोच बने। श्रीलंका में भारतीय आवास परियोजना के अंतर्गत तेरह सौ घरों के निर्माण का औपचारिक शुभारंभ हुआ। वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले पहले श्रीलंकाई क्रिकेटर पथुम निशंका बने। श्रीलंका और मॉरिशस ने यू पी आई सर्विस को वर्चुअली लॉन्च किया। भारत श्रीलंका के पर्यटन स्रोत के रूप में शीर्ष पर रहा है। नए भारतीय उच्चायुक्त संतोष झा ने श्रीलंका में पदभार ग्रहण किया और भारतीय सशस्त्र बलों को श्रीलंका में गोल्डन आउल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की? तो ये शिखर धवन ने की। शिखर धवन ने अब इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बी पी सी एल ने कहा ड्रोन आधारित वन रोपण परियोजना शुरू की है? तो ये बिहार ने शुरू की। तो उस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इसमें क्या होगा, जो सीड वॉल्स होती हैं, सीड वॉल्स को ड्रोन के थ्रू अलग अलग जगहों पर गिराया जाएगा। तो बी पी सी एल ने बिहार में ड्रोन आधारित वन रोपण परियोजना शुरू की है। अब बिहार, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? राजेंद्र अर्लेकर। अच्छा, बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क भी है। बिहार विधानसभा में एंटी पेपर लीक विधेयक पास हुआ। मानवी मधु कश्यप बिहार में सब इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्त होने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनी है। दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर के निर्माण का दूसरा चरण बिहार के चंपारण में शुरू हुआ। बिहार के मेडिकल कॉलेज के छात्र अब आगामी शैक्षणिक सत्र से हिंदी मीडियम में भी पढ़ाई कर पाएंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने बिहार के राजगीर में नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। बिहार में तीन दिवसीय नागी पक्षी महोत्सव शुरू हुआ। नंदकिशोर यादव को बिहार की विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया। और देश का पहला तांबे के आवरण वाला बापू टावर पटना के गर्दनी बाग में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में L I C housing finance ने सशस्त्र बलों के लिए कितने प्रतिशत ब्याज दर पर गृह ऋण योजना शुरू की? तो ये आठ पॉइंट चार परसेंट ब्याज दर पर गृह ऋण योजना L I C housing finance ने स्पेशली सशस्त्र बलों के लिए लॉन्च की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है और इसका नाम दिया गया है गृह रक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एम एस डी ई ने भा, भारत भर में युवाओं को कौशल बढ़ाने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो एम एस डी ई यानी कि Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, इसने भारत भर में युवाओं में कौशल बढ़ाने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भगवान हनुमान जी की नब्बे फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण कहाँ हुआ? तो ये अमेरिका के टेक्सास में हुआ है। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है भगवान हनुमान जी की नब्बे फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा, इसका अनावरण अभी टेक्सास में हुआ। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस पेमेंट बैंक ने A I face recognition tool face match launch किया, तो ये एयरटेल पेमेंट बैंक ने लॉन्च किया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था। और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, ये जनवरी दो हज़ार चौबीस से जुलाई दो हज़ार चौबीस तक के current affairs का पीडीएफ है। इसमें सत्रह सौ इकसठ क्वेश्चन हैं और ये क्वेश्चन मैंने वन लाइनर की फॉर्म में लिखे हैं और वन लाइनर की फॉर्म में भी ऐसी भाषा में लिखने की कोशिश की है कि एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चन आपको याद हो जाए और एक बार पढ़ने पे ही बहुत सारे क्वेश्चन आपको याद हो जाएंगे। तो ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिए। आप Telegram पे next exam सर्च करेंगे तो आपको हमारा Telegram चैनल मिल जाएगा। इस पर मैंने ये पीडीएफ पोस्ट कर दिया है। ये पीडीएफ सत्रह सौ इकसठ क्वेश्चन का पीडीएफ है और सिंगल क्लिक में ये पीडीएफ आपके मोबाइल में सेव हो जाएगा, तो इसे आप डाउनलोड कर लो। अब आपके लिए रिवीजन की क्वेश्चन। अभी पुण्य सलिला श्रीवास्तव को नया स्वास्थ्य सचिव नियुक्त किया गया। भारत में सर्वाधिक एवी चार्जिंग स्टेशन के साथ कर्नाटक टॉप पर रहा है। झारखंड में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना शुरू हुई। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को फिजी के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Companion of the Order of Fiji से सम्मानित किया गया। अमूल को दुनिया के सबसे मजबूत डेयरी ब्रांड का दर्जा मिला है। बैडमिंटन जूनियर चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस का आयोजन चीन में हुआ। सांस्कृतिक उत्सव कसूर रिवाज ये जम्मू कश्मीर में संपन्न हुआ। सत्यप्रकाश सांगवान को पेरिस दो हज़ार चौबीस पैरालंपिक के लिए सेफ्टी मिशन नामित किया गया। बोइंग ने केली आर्टवर्क को अपना नया अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त किया है। छत्तीसगढ़ सरकार ने भारत के तीसरे सबसे बड़े बाघ अभ्यारण्य को मंजूरी दी। ये छत्तीसगढ़ का गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व और तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व, इन दोनों को मर्ज करके बनाया गया है। मर्जर के बाद ये देश का तीसरा सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व हो गया है। भारत और श्रीलंका के बीच यात्री नौका सेवा शुरू हुई। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना का शुभारंभ किया गया। भारत का पहला जी I tag अंजीर जूस पोलैंड को निर्यात किया गया है। डेरियस बिसर ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में एक ओवर में सर्वाधिक उनतालीस रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। क्रोएशिया ने अनिवार्य सैन्य सेवा पुनः लागू की है। विश्व की दस सबसे बड़ी कोयला खदानों में दो भारतीय खदानें शामिल हुई हैं, एक गेवरा और एक कुसमुंडा, दोनों छत्तीसगढ़ की हैं। और हैदराबाद एयरपोर्ट ने इंडिया ट्रेवल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार जीता है।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, खेलो इंडिया की अस्मिता योगासन लीग कहाँ शुरू हुई? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next exam सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम, फेसबुक और एक्स पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा current affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.